Welcome, iMElvin. So today first update is about Animal movie. So Animal movie day by day बहुत ही बढ़िया प्रोग्रेस कर रही है, क्योंकि इस मूवी ने वर्ल्ड वाइड 425 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया है। और अगर बात करें इस मूवी के बारे में तो इस मूवी में रणबीर कपूर ने 10 किलो का एक्स्ट्रा वेट गेन किया था। एंड अभी एक न्यूज़ आई है कि इस मूवी के बारे में सिर्फ रणबीर कपूर ही एक ऐसे एक्टर थे जिन्हें मूवी के बारे में पूरी जानकारी थी। इवन अनिल कपूर को भी इस स्टोरी के बारे में नहीं पता था। सो नेक्स्ट एनिमल मूवी के साथ क्लैश होने वाली मूवी सैम बहादुर के बारे में बात कर लेते हैं। तो इस मूवी का ग्रॉस कलेक्शन 29.5 करोड़ रहा, जहां पर आप देख सकते हैं कि मंडे को 6 करोड़, सैटरडे को 9 करोड़ और संडे को 10 करोड़ रहा। एंड अगेन मंडे को 3.9 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन रहा। So next update is about Dunki. So finally Dunki का ऑफिशियल ट्रेलर ड्रॉ 4 के नाम से रिलीज हो गया है और इस ट्रेलर को ठीक ठाक रिस्पॉन्स मिल रहा है, जहां पर आप देख सकते हैं कि 4 घंटे में इस ट्रेलर के 41 लाख व्यूज हो गए हैं। और वैसे डंकी के ट्रेलर में मुझे एक चीज़ समझ में आई है कि विकी कौशल जो है वो इस मूवी के टर्निंग पॉइंट होंगे। तो आपको भी अगर ये ट्रेलर देख के ये फील हुआ हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। So next update is about Suhana Khan. So recently Suhana Khan की एक वेब सीरीज आई है आर्चेस नेटफ्लिक्स में। तो इस वेब सीरीज के कोरियोग्राफर गणेश हेगड़े जी ने एक बात रिवील करते हुए बताते हैं कि Suhana खान ने उनके बारे में उनके फादर Shahrukh Khan से COMPLAIN की थी। During practice Shahrukh Khan shoot पे आए थे और जब स्केटिंग की प्रैक्टिस हो रही थी then after break Shahrukh Khan मेरे पास आते हैं और कहते हैं कि I don't COMPLAIN Suhana. और वो आगे कहते हैं Suhana को लेकर कि मैंने भी Suhana से कहा है कि गणेश ने मुझे भी कभी कॉम्प्लीमेंट नहीं दिया तो वो तुम्हें भी कभी कॉम्प्लीमेंट नहीं देगा। So next update is about CID actor Dinesh. So in recently CID actor Dinesh, जिन्होंने सीआईडी में फेडरिक का रोल निभाया था, द एज ऑफ 57 में due to multiple organs failure he passed away. Rest in peace. So next update is about Tehelka prank. So recently Bigg Boss से तहलका प्रैंक को एविक्टेड कर दिया गया है। Then after elvish yadav ने भी तहलका प्रैंक से बिग बॉस से एविक्टेड होने पर अपना रिएक्शन दिया और उन्होंने कुछ बातें शेयर करी, जहां पर उन्होंने uk07 rider के बारे में भी बातचीत की। वो क्या कहे आप देख लीजिए।
सन्नी भाई के साथ गलत हुआ यार, उसको एक चांस और देना चाहिए था, मतलब एक चांस तो देना मिलना चाहिए, एकदम से निकाल दिया, इट्स नॉट गुड मेरे, मतलब मुझे ऐसा लगता है। बट भाई होगा उनका कोई पॉलिसी ब्रेक करी होगी, मैंने शायद ढंग से नहीं देखा होगा, आई डोंट नो, पर जो भी हुआ मेरे हिसाब से तो एक मौका देना चाहिए था, अपना ही भाई है सन्नी भाई है। पर शायद ऐसे भी करते हैं, वापस भी ले लेते हैं।
सोलह के सोलह बंदे रोए हैं।
भाई वो तो मैं देख रहा, मैं मेरे को एक चीज़ तो बताओ, अरुण भाई का तो समझ आता है, वो अभिषेक के क्या दिक्कत हो रही है भाई? वो पहले चिल्लाता फिर रोता, उसके कोई प्रॉब्लम प्रॉब्लम है क्या?
नहीं, ये कैमरा फेसिंग बंदा है। इसने अभी बीस दिन पहले एक नाम लिया था बिग बॉस शो के अंदर कि मैं आ, सिद्धार्थ शुक्ला सर को फॉलो करता हूँ, उनके तरीके फॉलो करता हूँ।
हम्म।
तो बिग बॉस ने अनाउंसमेंट कर दी थी कि तू जिस जिनका नाम ले रहा तो उस लायक, मतलब उस उनका नाम कंपेयर मत करो, अभी तुम बहुत पीछे चल रहे हो, उनका नाम मत जोड़ो जिसका तुम नाम लेना चाह रहे हो।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं समझ गया था ये छाती मारना, टक्कर मारना, छाती छाती टक्कर मारना, तो सिद्धार्थ सर ऐसा करा करते थे ये सारी।
So next update is about Sourav Joshi. तो सौरभ जोशी ने अभी एक बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट की है फॉर स्टूडेंट। वो क्या कहे आप देख लीजिए।
सौरभ ने मुझे यह कहा है कि भाई साहब, मैं यानी कि सौरभ इस विद्यालय में जो गरीब छात्र की सौ ऐसे हंड्रेड ऐसे छात्रों का, गरीब छात्रों का आप चयन करें और उन बच्चों को सौरभ उन बच्चों की फीस, पूरी फीस साल भर की फीस देगा। सौ बच्चे बहुत होते हैं।
So next update is about Shubman Gill. So after world cup Shubman Gill की एक फ़ोटो बहुत ही वायरल जा रही है, जहां पर वो लंदन में अपने वेकेशन मना रहे हैं। ये फ़ोटो है। वैसे भी वर्ल्ड कप के बाद प्लेयर्स को ब्रेक मिलना ज़रूरी होता है कि वो अपनी बॉडी और अपने माइंड को अगेन प्रिपेयर कर सके for the next game. So next update is about G T A game. So recently YouTube में जी टी ए गेम का ट्रेलर लॉन्च हुआ है और इस ट्रेलर को बहुत ही बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है, जहां पर आठ घंटे में इसको 4.7 करोड़ व्यू हो गए हैं। और इंडिया में तो इसका अलग ही लेवल चल रहा है भाई, क्योंकि हमारे जो क्रिकेट प्लेयर्स हैं Virat Kohli, रोहित शर्मा, हार्दिक पांड्या, तो उनकी एक फ़ोटो जो है वो बहुत ही वायरल जा रही है, जो जियो सिनेमा ने पोस्ट की है। ये रही वो फोटो, ये है Virat Kohli, ये है रोहित शर्मा और ये है हार्दिक पांड्या। तो आपने भी कभी अगर जी टी ए गेम्स खेला है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा। You guys take care and keep smiling. I will see you in my next video. Thank you.